नमस्कार दोस्तों, सपनों को सच करने से पहले सपनों को ध्यान से देखना होता है। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Geeta का rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों को 10 अक्टूबर दिन गुरुवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीज़ों सावधान रहना होगा और सिंह राशि वालों को आने वाले समय में भी कौन कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है। तो दोस्तों आइए छोड़ो आपको बताएंगे सिंह राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों आइए शुरू आके संपूर्ण राशि पर बताएंगे। अगर दोस्तों आपकी भी सिंह राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों आज गुरुवार है, विष्णुमान का दिन है। कमेंट में दोस्तों जय विष्णुमान लिखें, विष्णुमान आपकी मनोकामना पूरी करें। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन ऑल पर दबाएं ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों अब बात करते हैं आज के पंचांग की। 10 अक्टूबर 2024 दिन गुरुवार। आज की तिथि सप्तमी, आज का नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र, पक्ष चला शुक्ल पक्ष। आज सूर्य उदय होगा सुबह छह बज के उन्नीस मिनट पर और सूर्य अस्त होगा शाम पाँच बज के छप्पन मिनट पर। दोस्तों आज का शुभ समय है सुबह आठ बज के दस मिनट से सुबह दस बज के बीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों आज आपको शुभ कार्य करना चाहते हैं तो आप इस समय करें, आपके लिए शुभ होगा। साथ ही आपको बताएं आज का अशुभ समय है दोपहर बारह बज के तैंतीस मिनट से दोपहर एक बज के पच्चीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों इस समय कोई भी शुभ कार्य ना करें, विघ्न आ सकता है। आज आपका लकी नंबर टू और शुभ रंग है गुलाबी और हल्का नीला। दोस्तों अब बात करते हैं आज के rashifal के बारे में। आज का दिन कैसा रहेगा आज की जानते हैं। तो दोस्तों आज का दिन वैसे आपके लिए ठीक है, लेकिन कुछ मामलों में थोड़ा भारी है। अगर आप सरकारी नौकरी करते हैं तो मन अशांत रह सकता है। भविष्य को लेकर हल्की फुल्की चिंता भी रह सकती है। दूसरा, आज किसी भी तरह का ना हो घर बाहर थोड़ा ध्यान बनाए रखें। हालांकि परिवार का सपोर्ट आपको प्राप्त होगा और इसमें कुछ चुनौतियां हैं। दोस्तों की तरफ से कुछ चुनौती का सामना आपको करना पड़ सकता है और इसमें व्यवसाय ठीक चलेगा। सुख साधन पर थोड़े खर्च होंगे। पारिवारिक सपोर्ट भी आज आपको प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। अगर आप राजनीति से जुड़े हैं तो उपलब्धि से बड़ा दिन है। अभी भी इच्छाएं फिर से उभर कर आपको मानसिक तनाव दे सकता है। अपनों से मतभेद होने की संभावना बनी हुई है और आज के दिन खासकर देखिए पैसा बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन आज किसी को उधार देने से आपको बचना होगा। और वैसे तो बिजनेस के मामले में आपको धन कमाने का कई मौके मिलेंगे, लेकिन दिमाग यूज करें, दूसरों की बातों में बिल्कुल भी ना आए। अपनों के स्वास्थ्य का थोड़ा सा ख्याल रखें। किसी खास व्यक्ति को निजी बातें तो बिल्कुल भी मत बताइएगा, क्योंकि आपके लिए अच्छा नहीं है। और जीवन साथी की सूझबूझ से थोड़ा सा आपको आपकी कोई परेशानी का समाधान आपको देर शाम तक मिल जाएगा। हालांकि दिन में थोड़ा सा समय ज़्यादा भारी है। किसी घर के किसी महिला सदस्य के स्वास्थ्य का थोड़ा परेशानी हो सकता है, इसका ध्यान रखिएगा। और इस समय देखिए, इस समय आप ज़्यादा उतावलेपन से आपको बचना होगा। किसी भी तरह का मतभेद में बिल्कुल भी ना पड़े और आज रिश्ते, पारिवारिक रिश्ते बेहतर होंगे। हालांकि किसी भी काम को भाग्य के भरोसे मत छोड़िएगा और इस समय बिजनेस में कोई बड़ी डील फाइल होते होते कहीं टल ना जाए, ये भी थोड़ा टेंशन की बातें होंगी। हालांकि माता पिता से पूछकर ही आप कहीं भी जाना चाहते हैं, चाहे वो दोस्तों के साथ या उनकी आज्ञा लेकर घर वालों को बताकर जाएं आप कहाँ जा रहे हैं, किसके साथ जा रहे हैं। आज थोड़ी भावनाओं पर आपको कंट्रोल करना होगा। और प्रेम जीवन हालांकि उत्साह से भरा है, आनंद भी लेंगे, लेकिन संभल कर किसी पर भी आंख बंद करके भरोसा ना करें। हालांकि चिंताएं धीरे धीरे दूर होंगी, बच्चों की उन्नति होगी, घर परिवार में कोई शुभ मंगल कार्य होंगे। शाम से स्थिति आपकी थोड़ी सामान्य होते हुए दिखाई देगी। और दूसरा, आज के दिन आपका देखिए धन संपत्ति के मामले में आपका दिन सबसे बढ़िया है। पारिवारिक जीवन थोड़ा भारी है, प्रेम भी भारी है। व्यवसायिक मामलों में किसी पर भरोसा ना करें। वैवाहिक जीवन में दिन में थोड़े उथल पुथल है और स्वास्थ्य के मामलों में अपना खूब ख्याल रखिएगा। खाने पीने की ऐसी वैसी चीजें आज खाने से बचें। और दूसरा, व्यापारी भाइयों को मुनाफा तो होगा पर जोरों से ज़्यादा उधार देना आपके लिए सही नहीं है। और इसमें प्रिय से अपनी बातें आप दिल की बातें कर सकते हैं, लेकिन गुप्त बातें किसी से ना करें, चाहे वो कोई भी हो। और साथ ही आपको बताएं, आज के दिन आपके लिए एक से अधिक स्रोतों से आय दिलाने वाला रहेगा। आपको लंबे समय से रुका हुआ धन प्राप्त हो सकता है और व्यापार में तेजी आएगी। आपका कोई मित्र आपसे लंबे समय बाद मिलने आ सकता है। आर्थिक दृष्टिकोण से दिन अच्छा रहने वाला है। परस्पर सहयोगी की भावना आपके मन में बनी रहेगी। आप कामों को करेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आपको व्यापार में लाभ के अवसरों को पहचान कर उन पर चलना होगा, तभी आप अच्छा धन कमाने में कामयाब रहेंगे। आपको किसी परिवार के सदस्य के स्वास्थ्य के बिगड़ने के कारण भागदौड़ अधिक करनी होगी। और दोस्तों, कई जातकों के जीवन में आज रुपए पैसे के हालात और उनसे जुड़ी समस्याएं आपको मानसिक तनाव का कारण बना सकती हैं, क्योंकि संभव है कि कार्य स्तर पर काम का दबाव और घरेलू मतभेद के कारण आप अपने खान पान पर ध्यान ना दे पाएं। इस कारण सेहत में गिरावट आने के साथ साथ आपको कुछ कमजोरी से भी दो चार होना पड़ सकता है। और आज कई जातक अपने जीवन साथी के ऊपर अपना दर्ज कन करते हुए दिखाई देंगे। ऐसे में संभव है कि आप उनके साथ किसी सुंदर यात्रा पर जाने का प्लान भी करें।
क्योंकि इस समय आपकी शैली में वृद्धि देखी जाएगी। इसी खुशी को आप अपनों के साथ खुलकर मनाते हुए दिखाई देंगे। हालांकि अधिक धन खर्च करना आपके लिए हानिकारक सिद्ध हो सकता है और आपको ये बात समझने की जरूरत होगी कि ऐसा शायद ही कोई घर होगा जहां सदस्यों के बीच मतभेद नहीं होते हों। इसलिए आपको अपने परिवार के मुद्दों को दूसरे आम परिचितों से साझा करने से बचना होगा, अन्यथा आप खुद को दूसरों के बीच हास्य का पात्र बना सकते हैं, जिससे आपके ही मानसिक तनाव में बढ़ोतरी होने की आकांक्षा रहेगी। कैरियर सटीकता के साथ आगे बढ़ने में आज आपको परेशानी हो सकती है, परंतु आप खुद को सर्वोपरि समझते हुए इस समय दूसरों की मदद लेने से खुद को रोकेंगे। इससे आपको भविष्य में असफलता का मुख देखना पड़ सकता है। अब आज जो विद्यार्थी हैं, खासकर ज़्यादा सोच विचार में समय ना देकर पढ़ाई लिखाई में फोकस बनाए रखें तो इसका रिजल्ट आपको जरूर पॉजिटिव मिलेगा। इसलिए ध्यान अपने कैरियर पर बनाए रखें और व्यर्थ के झगड़ों से बचें। और आपके लिए ये समय सबसे ज़्यादा अनुकूल दिखाई दे रहा है, क्योंकि इस समय आप खुद को शिक्षा के प्रति थोड़ा सतर्क रखते हुए भी अनुकूल फल प्राप्त कर सकेंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की, आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा आगे जानते हैं। तो दोस्तों, अगर हम सिंगल जातकों की बात करें तो आज आप अपने प्रेम संबंधों में जुनून और रोमांस की कमी महसूस करेंगे, जिससे आप ना चाहते हुए भी अपने साथी को नाखुश कर सकते हैं। साथ ही प्रेमी की यह नाराजगी आपके जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में भी आपके तनाव वृद्धि का मुख्य स्रोत बनेगी, जो आपके प्रेम जीवन के चलते आपको नाखुश कर सकती है। साथ ही जो शादीशुदा जातक हैं तो आज आपसे कोई बड़ी गलती संभव है जो आपके वैवाहिक जीवन के लिए खराब हो सकती है। ऐसे में हर तरह से खुद को सावधान रखें और अपनी वाणी का खास ख्याल रखते हुए कोई भी कार्य करना आपके लिए हितकारी रहेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं आपकी हेल्थ की, आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा आगे जानते हैं। तो दोस्तों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज आपको छोटी मोटी समस्या हो सकती है, लेकिन कोई बड़ी बीमारी इस दौरान नजर नहीं आ रही है, इसलिए आप काफ़ी खुश नसीब रहेंगे। फिर भी आपको अपनी सेहत के प्रति किसी भी तरह की लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए और समय समय पर योग अभ्यास, ध्यान और एक्सरसाइज करते रहना चाहिए ताकि आप अपने आप को चुस्त दुरुस्त और फिट बनाए रखें। साथ ही आप अपने खान पान का ध्यान रखें और रोजाना योगा व्यायाम करते रहें। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे।